सामालेकुम, मेरे नान दॉक्टर दर्शिंकुमार है, मैं एसोसियेट प्रोफेसर डावज इनिस्ट्री आफ हैज साइंसेस खराची में काम करता हूँ यह जो वाइरस है, पहला बहुत सारे इस तरह के सवालाद पूछे जाते हैं हमें रोजाना अपनी बन्यादों पे किलिक्स में के यह वाइरस और आम फिलू वाइरस में क्या तबदीलियां देखी गई हैं बहुत सारे सिंटरम्स बहुत सारे लोगों को यह भी पता है कि आम वायरस जो हम जैसे ही देखते हैं कि जो वायरस है नॉमली जैसे मौसम के तब्दीली होती है तो आम से हालात में लोगों को बुखार, खांसी, नजला, गले में दरत, दुखन, सर में दरत, जिसम में दरत, 2019 नौविल कोरोनावायूरस के नाम से जान रहे हैं यह सारस फैमिली का वायरस है और यह वायरस और आम वायरस फ्लू से थोड़ी सी तबदीलियों के साथ दनिया में और इस वायरस की वज़ा से कुछ तबदीलियां जैसे में कुछ जादा हो रही हैं लेकिन बहुत आएर दे पूर्स में।+. नौर्फ क्रोना वार्स इसमें, मरीज़ों कोु जो तकलीफ नेखी हैं ज्यादा मिक्दार में। वह हैं उन्य लाइना बुखार, तैजी से रहना और enhance, जिसे तो रुखावर्स का रहना, बी तग्यूलियों थार डि करो जाता है और मौत्तर को सर्देंब छायता है वह सारा दूसरा वह सवाल हम से पूछते हैं किया यह वायज़ो्य देख्राइब अज़ियाइंति कि हैं और अर्य धे औरate स्वालत हैं अब दाएर यह देपी देखा गया है कि जो वाइरस हैं वो अपनी शकल तबील कर लेते हैं जिसकी शकल तबीली की वेजा से उनकी इम्यूनिटी का बोट दिनों तक चलना बहुत ज्यादा नहीं रहता लेकिन कुछ वाइरस हैं अल्ला ने हमें इस तरह का निजाम दिया कि जब हम हमें वाइरस लगता है तो उसके अगेंस जो अम्यूनिटी डिबलब होती हैं वो जबद नगी भर के लिए रहती हैं इस तरह से चिंद पॉक्स है अगलेकर जिए एक दफ जो हमें passive immunization जैसे जब हम मां के पेट में होते हैं तो वहां से हमें antibodies मां से बच्चे की तरफ मुंतकिल होती हैं दूद्ध पिलाने के साथ या प्लेसेंटा के दौरान तो नुक्सानात ना हो बच्चे को क्योंकि उस वड़ तो बच्चे की अपनी immunity नहीं है दूसरी immunity जो है व मां से जरासीम अगर कोई टच करेगा तो इंदर नहीं जाएगा इसी तरह से नाक की तरफ वाल हैं वहां से भी secretions हमें उस जरासीम को तोड़ देंगी हां कुछ जरासीम खतनाक होते हैं तो जरासीम को पावफल होने की वज़ा से उस पहली defense power को तोड़ के आगे की तरफ ज जिसे हम helper T-cells और B-cells कहते हैं जहां से ये जरासीम को माने के लिए कोट मदाफिय डिवलप होना शुरू हो जाती हैं तो इस तरह से अल्ला ने हमें immunity दी वी ये कि वारे से हम लग सके अभी हम आप से जैसे बता रहे थे कि लोगों की जो कोट मदाफियत है उसको disturbance बहुत स अनुमनलीना या उमर की बढ़ाओपन की में डासी बीमारियां होती हैं ये को नावल करोना वारिस जो है एक ऐसी फैमली का वारिस है जिसने हमारे जिसम को नॉमल जो डिफेंस पावर है उसको तोड़के आगे की तरफ चला जाता है लेकिन बहाँ साथ जो लोग जिनकी अ क्लिफों का बढ़ जाना और पेशिंट को नमोनिया हो जाना अब हम इस अम्यूनिटी को कैसे बढ़ा सकते हैं हम अम्यूनिटी को अपनी कुछ गिजाईयत की वजा से भी अच्छे तरीके से कुछ अपनी आदात की वजा से बढ़ा सकते हैं जिसमें वर्दिश का अमल को बायकाइद की से रहना, फल फ्रूड का खाना, सारे फल कुद्रत की तरफ से जो दिये गए हैं वो बहुत अच्छे हैं, जिनमें रस दार फल सबसे जादा एहम रखते हैं, जिनमें रस जादा हैं, उनमें विटामिन A, E, Spanish हैं, उनकी सलाहियत बहुत जादा हैं, तो इनका इ अगर गुर्ब नादो परी किया जाएगा तो उससे हमारी अमिनोटी में बूस्ट अप रहेगा, साथ-साथ हमने दूद दई का इस्तेमाल जरू करना है, इंडा मची हफ्ते में एक से दो दफार जरू काना है, पल फूर्ट का इस्तेमाल के साथ-साथ-साथ-पानी का इस् परी रखना है, और हमने अपने इस चीजों को सफाई के साथ जो हैं, उसको इस्तेमाल करना है, सोशल डिस्टेंसिंग के साथ, तो ये चीज़ें बहुत जादा पहलेंगी नहीं, साथ-साथ-साथ-पानी को कौन सी चीज़ें खराब कर सकती हैं, जिसमें सिगरेट नोशी क तरक करने से अमिनिटी को बहतर बनाया जासेता है, जो लोग सिगरेट नोशी का इस्तेमाल कर से हैं, उनके पेपड़े कमसोर होते हैं, जिसकी वज़ा से उनके सांस फुलें की कफादियत सांस बहुत जादा रहता है, उसी की वज़ा से जरासीम उनको तंग जादा कर सकता है, अब हम बात कर रहे थे शुगर के मरीजों के अवाले से के जब आइसुलेशन में जाएंगे या वैसे भी उनको क्या करना होगा, कि अपनी शुगर को ब्लड पेशे को कंट्रोल करना है, दवाएं को पाबंदी से खाना है, और इंसुलीन जो तजीज की कही है, उसको र हैं कि पिछुग ऑग गाफ़ी ऑंशाओ जिया सकती हैं, जैसे जंक सलफेट हैं जिससे हम जो है, अपनी अमिनीटी और अच्छे तरीके से बना सकते हैं, तो अगर मरीज हैं अपने गिजाये इद बहुत अच्छे तरीके से नहीं खाब पाता, क्योंकि के ओमर रसीदा लो जिनमें जिन्क, ए, बी, सी और ए का कंपोनन्ट शामल हो जिसे इनकी कुट मुदाफियत को बहतर बनाया जा साथ है फासाथ में अपनी आखरी इस वायरिस के साथ अमिनली को बढ़ाने से पहले एक आखरी वो पी दूगा के अब रमदान के आमत है जिसमें रोजे शुगर के मरीज रख सकते हैं लेकशे लिए जरुरी है को वो अपने मालिज के पास पहले मौइना करेंगे और उस मालिज के साथ अपनी दुआईयों में थोड़ी से तबदीयां करेंगे और साथ साथ कुछ टेस्स कराएंगे कुछ वो मरीज है जिसमें गुर्टे के मरीज हैं जिगर के मरीज हैं दिल के मरीज हैं वो रोशा रखते हुए इत्याद से रखे क्योंकि उनके ये तकलीफें बढ़ने के चांस हो सकते हैं